नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। सरकारी नौकरी का वैकेंसी आना शुरू हो गया है। छत्तीसगढ़ के एक और जिले में सरकारी नौकरी का वैकेंसी आ गया। तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी के पदों पर भर्ती हो रही है। सहायक ग्रेड थ्री, साक्ष्य लेखक, भृत्य चौकीदार, स्टेनोग्राफर, स्टेनोटाइपिस्ट, वाहन चालक के पदों पर भर्ती होगी। योग्यता पाँचवीं आठवीं स्नातक पास है। सीधी भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है। इससे पहले और दो जिले का वीडियो मैं बना चुका हूँ, मुंगेली और जशपुर में भी आवेदन की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है। यदि आप इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, वहां से जा कर के आप दोनों जिले की वैकेंसी डिटेल देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। इस जिले की वैकेंसी के बारे में आपको डिटेल जानकारी दे दे रहा हूं। देखिए, रिक्त पदों का विवरण निम्नानुसार है। रिक्त पद का नाम सहायक ग्रेड थ्री के समकक्ष आवेशिका लेखक एवं साक्ष्य लेखक के ग्यारह पोस्ट है, जिसमें आरक्षण रोस्टर इस प्रकार से दिया गया है। इसी प्रकार वाहन चालक के एक पोस्ट है, भृत्य का एक पोस्ट है, सहायक ग्रेड थ्री का एक पोस्ट है। उसके बाद आगे देखिए, आकस्मिकता निधि कर्मचारी चौकीदार स्वीपर के दो पोस्ट है। तो इस प्रकार से कुल जो है सोलह पदों की वैकेंसी है, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और दो सोलह। तो सोलह पदों के लिए वैकेंसी जारी किया गया है। ये सभी पोस्ट सरकारी नौकरी के लिए है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। सीधी भर्ती हेतु अर्हता प्राप्त नागरिकों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो ये कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश सरगुजा अंबिकापुर द्वारा यह जानकारी दिया गया है। अंबिकापुर तेईस एक दो हज़ार तेईस की स्थिति में यह विज्ञापन जारी किया गया है। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि 25 फरवरी 2023 संध्या पाँच बजे तक। तो, तो इस प्रकार से जिला न्यायालय स्थापना सरगुजा के अंतर्गत तृतीय चतुर्थ श्रेणी के पदों पर भर्ती हो रही है। तो उक्त भर्ती प्रक्रिया अंतर्गत पूर्व में जिन अभ्यर्थियों के द्वारा आवेदन पत्र प्रस्तुत किया गया है, उन्हें प्राप्त हो चुके आवेदन पत्र स्वीकार किए जाएंगे तथा उन्हें पुनः आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की आवश्यकता नहीं है। पहले यह जो है चौदह दस दो हज़ार बाईस को विज्ञापन जारी किया गया था। जो कैंडिडेट पहले इसके लिए आवेदन कर चुके हैं उसको पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। सीधी भर्ती हेतु अर्हता प्राप्त भारतीय नागरिक इसके लिए आवेदन करने के लिए पात्र है। तो दोस्तों, इसके लिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसकी वैकेंसी डिटेल हम पूरा जान लेते हैं, क्या-क्या इसमें योग्यताएं किन ये रखा गया है। तो आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि पहले ये रखा गया था इकतीस दस दो हज़ार बाईस रखा गया था, ठीक है। तो इसको फिर से पूरा रीओपन किया गया है। उसके बाद जो है पदों का विवरण इस प्रकार से पहले था, जिसको अभी चेंज करके पुनः नया सेटअप तैयार करके विज्ञापन को पुनः आवेदन मंगाए जा रहे हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं सहायक ग्रेड थ्री के लिए तो सहायक ग्रेड थ्री का वेतन मैट्रिक्स लेवल फोर का रहेगा, उन्नीस हज़ार पाँच सौ इसका स्टार्टिंग सैलरी रहेगा। शैक्षणिक योग्यता की बात की जाए तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अनारक्षित वर्ग में पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ और आरक्षित वर्ग के लिए चालीस प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण हो। अभ्यर्थी को कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग की गति पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा होनी चाहिए। किसी विश्वविद्यालय या राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा डीसीए या एम एस वर्ड तथा इंटरनेट का न्यूनतम ज्ञान होना चाहिए। भृत्य पद के लिए तो भृत्य पद लेवल वन का सैलरी है पंद्रह हज़ार छः सौ रहेगा। किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से पाँचवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। आवेदक का रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। वाहन चालक पद के लिए तो वाहन चालक पद का सैलरी लेवल फोर का रहेगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ। इसके लिए आठवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। हल्का मोटर यान का वैध अनुज्ञप्ति लाइसेंस होना जरूरी है। आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारी स्वीपर एवं चौकीदार पद के लिए तो वेतनमान कलेक्टर सरगुजा द्वारा निर्धारित दर पर रहेंगे। इसके लिए योग्यता पाँचवीं पास रखा गया है। सहायक ग्रेड थ्री तो सहायक ग्रेड थ्री के लिए ये सुविधा है, सहायक ग्रेड थ्री का पोस्ट सुविधा है, बाकी सभी रेगुलर है। तो एक मुश्त मासिक मानदेय रहेगा नौ हज़ार। किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से स्नातक होना चाहिए, पाँच हज़ार की डिप्रेशन होना चाहिए, डीसीए कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान होना चाहिए। तो इस प्रकार से यह आवेदन मंगाया जा रहा है। आयु सीमा एवं पात्रता की शर्तें इस प्रकार से रखा गया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। विभिन्न प्रकार के नियम एवं शर्तें हैं। इसका इस पीडीएफ, यह पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जुड़ सकते हैं। उच्चतम आयु में छूट इस प्रकार से जो जिस कैटेगरी को जो छूट मिलता है वे सभी छूट लागू रहेंगे। इसके लिए आप इसका स्वयं एक बार अवलोकन कर लेंगे, पीडीएफ आपको मिल जाएगा। अन्य शर्तें जैसा कि आप देख पा रहे हैं, रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना चाहिए। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की प्रक्रिया आपको इस पते पर सेंड करना है। इसको आप जो है 25 फरवरी मानेंगे क्योंकि ये पुराना को ही इसी में अटैच कर दिया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह फिर से रीओपन हुआ है। आवेदन पत्र के संबंध में आप जो है आप सभी जितने आपके पास डॉक्यूमेंट है उन सभी डॉक्यूमेंट को स्वप्रमाणित हस्ताक्षर करके सेंड करेंगे। विज्ञापन कोरियर, ईमेल, फैक्स के द्वारा आवेदन पर विचार नहीं किए जाएंगे। तो इसलिए आपको जो है स्वयं सॉरी जो है स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन प्रेषित करना है और जो है लेट हो जाएंगे तो आपके जो है आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। नियुक्ति हेतु चयन की प्रक्रिया तो सहायक ग्रेड थ्री पदों के लिए कौशल परीक्षा ढाई सौ अंकों की होगी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसी प्रकार दस्तावेज परीक्षण होगा। फिर सहायक ग्रेड थ्री के पद हेतु आवेदक की संख्या विज्ञापित पद के पंद्रह गुना से अधिक होने पर चयन समिति के द्वारा कौशल परीक्षा लिखित परीक्षा लिया जा सकता है। तो वाहन चालक पद के लिए भी कौशल परीक्षा होगा, भृत्य पद के लिए भी कौशल परीक्षा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। चयन सूची एवं प्रतीक्षा सूची इस प्रकार से फिर आ, जारी किए जाएंगे। और अपूर्ण तथा त्रुटिपूर्ण जानकारी जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पदों की, पदों हेतु निर्धारित योग्यता विज्ञापित तिथि तक पूर्ण होने चाहिए। तो जो भी जो आपके पास डाकू जो डिग्री है, डिप्लोमा जो भी है, वे जो है विज्ञापित तिथि से पूर्ण होना, पूर्व होना आवश्यक है। अन्य आवश्यक सूचनाएं जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसमें आवेदन का प्रारूप है, इन्हीं प्रारूप को भर करके आपको विभाग को प्रेषित करने हैं। यदि आपको किसी भी प्रकार की एक परसेंट डाउट होता है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, आपके जवाब का सॉल्यूशन जरूर मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।